सो, बच्चा लोग once again welcome back to the class. हम लोग बात कर रहे थे Microeconomics के चैप्टर नंबर 3 की, Consumer's Equilibrium utility analysis. और बच्चा लोग ऑलमोस्ट 95% चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। प्रीवियस क्लास में ही सिंगल Commodity Case यानी वन Commodity Case की बात की थी। आज की क्लास लास्ट टॉपिक जो होगा हमारा वो है two commodity case या फिर double commodity case, जिसे हम लोग मैनी Commodity Case भी बोल सकते हैं। सो, बच्चा लोग प्रीवियस क्लास में तो हम पढ़ चुके हैं कि अगर आपको सिर्फ एक सिंगल कमोडिटी खरीदना हो, सिर्फ एक ही वस्तु खरीदना हो, तो कितनी वस्तु खरीदोगे, यानी किस पॉइंट पर जाके equilibrium पॉइंट होगा। वहां पर हम लोगों ने MUM यानी कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी को भी बहुत डिटेल में समझ चुके हैं। सो बच्चा लोग आज की क्लास ज्यादा कोई खास बड़ा टॉपिक नहीं है, सिंपल सा टॉपिक है। देखो जब हम लोगों ने एक गुड की बात की थी, जब हम लोगों ने सिंगल गुड की बात की थी तो MUX upon PX equals to MUM था, यही था, ये थी हमारी एक्सपेक्टेशंस, यानी हम लोग क्या एक्सपेक्ट करके चल रहे थे, ठीक है। और ये थी हमारा एक्चुअल में, यानी कि बच्चा जैसे कि Consumer's Equilibrium पढ़ा था कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वाकई हमें उतनी यूटिलिटी मिल जाए गुड्स को कंज्यूम करने पे, वो आपका equilibrium पॉइंट था। सो ये था सिंगल Commodity Case. बट अभी हमें बात किसकी करनी है, बात करनी है डबल या फिर दो से ज्यादा कमोडिटीज की। सो ऐसे ही MUX upon PX, ये हो गया X good, basically X represents X good, so equals to MUY upon PY, ये हो गया Y goods इक्वल्स टू, मान के चलो और भी गुड्स हैं जैसे MUZ upon PZ, ठीक है, upon PZ equals to MUM होना चाहिए। ये होती है आपकी equilibrium सिचुएशन। और भी अगर कोई वस्तु है तो M A A, M, M U A upon P A, M U B upon P B, मतलब जितने भी गुड्स हैं सबको इक्वल आना चाहिए M U M। M U M बोले तो हमारी एक्सपेक्टेशंस, क्या हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। सो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। यहां से आप एक चीज और भी नोट करो, ये देखो MUX upon PX equals to MUY upon PY, यानी कि जब भी आप लास्ट यूनिट कंज्यूम करोगे, लास्ट यूनिट जब भी कंज्यूम करोगे गुड एक्स गुड वाई की, तो आप देखोगे जो equilibrium वाली सिचुएशन होगी ना, वहां पर ये दोनों इक्वल भी होंगे, क्योंकि बीच में इक्वल का साइन है, ठीक है। कैसे होंगे अभी मैं आपको टेबल की हेल्प से, न्यूमेरिकल की हेल्प से और हाँ डायग्राम की हेल्प से समझाऊंगा अभी। बट सबसे पहले एक बार जरा equilibrium सिचुएशन रीड कर लो। So the logic that a consumer strike his equilibrium for set of two commodities X and Y. So ये है बच्चा MUX upon PX equals to MUY upon PY, ये आपका आना चाहिए, can be extended to any number of commodities, और ये कितने भी नंबर ऑफ कमोडिटीज पर एक्सटेंड हो सकती है। सो ये है आपका equilibrium पॉइंट, यानी कि MUM वाला पॉइंट। चलो।
इसी चीज को मैं लिख भी देता हूं, equation M U X upon P X, ठीक है, equals to M U Y upon P Y, ठीक है, equals to M U Z upon P Z equals to dot dot dot, कितने भी गुड्स ले सकते हैं, equals to M U M आएगा। सो ये आपकी equilibrium सिचुएशन, बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। ये आपकी इक्विलिब्रियम, बेसिकली ये दो गुड्स हो तीन गुड्स हो, ये आपस में इक्वल आना चाहिए, ठीक है। अब जैसे आप लोग बात करोगे सर थोड़ा सा इसकी हेल्प से समझा दो, यहां देखो, तो बेसिकली हमारे पास P X equals to P Y equals to one given है। बच्चा गुड्स की प्राइस दे रखी है, आप गुड्स एक्स खरीदो तो भी एक रुपए की आएगी, गुड वाई खरीदोगे तो भी एक रुपए की आएगी। अब जरा ध्यान से सुनना, जो कॉन्सेप्ट मैं आपको यहां समझाना चाहता हूं ना वो ध्यान से सुनना। मेरे को ये देखो, यहां पर एम you x given है, यहां पर एम यू वाई भी गिवन है, marginal utility of X good, marginal utility of Y good, ठीक है। सबसे ज्यादा यूटिलिटी, सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन आपको यहां मिल रहा है या यहां मिल रहा है? जरा ध्यान से देखो, सत्रह बड़ा होता है या छब्बीस बड़ा होता है? ऑब्वियसली यार ट्वेंटी सिक्स is greater. अगर आप एक रुपए खर्च करोगे भी तो सबसे पहले गुड वाई परचेज करोगे, करोगे ना, एक रुपए हो गया खर्च, ठीक है। अब मान के चलो आप कह रहे हो सर सेकंड यूनिट भी तो खरीदनी है, सेकंड यूनिट कौन सी खरीदोगे, एक्स की या वाई की? आप ज्यादा यूटिलिटी किसमें मिल रही है आपको? ऑब्वियसली अभी भी वाई में ही मिल रही है, तो एक रुपए यहां खर्च हो गया, ठीक है। नेक्स्ट एक रुपए किसमें खर्च करोगे, नेक्स्ट, ठीक है। सो ये हो गया बेसिकली हमारा दूसरा रुपए खर्च, ठीक है। यहां पर उन्नीस है, यहां पर सत्रह है, अगेन यहां पर ज्यादा हो रहा है, तीन रुपए खर्च कर दोगे। तीन के बाद फिर आओगे आप यहां पर, सो चार रुपए खर्च हो जाएंगे, फिर आओगे यहां पर पांच रुपए खर्च हो जाएंगे, फिर यहां पर आओगे छह रुपए खर्च हो जाएंगे, ठीक है। सो ये हमारे पास टोटल इनकम दस रुपए, ओके। छह के बाद देन आप यहां पर सो सात रुपए, देन आठ रुपए, देन नौ रुपए और देन दस रुपए। देख रहे हो यार लास्ट में दस और दस है, ठीक है। तो इक्वल यूटिलिटी मिल रही है। यहां से आप ये कह सकते हो so M U X upon P X equals to M U Y upon P Y है, बिल्कुल है यार। एम यू एक्स कितनी है लास्ट यूनिट पे दस, upon P X one, M U Y last unit पे कितनी है दस, upon P Y equals to दस, तो ये कितना आएगा दस। So that is your equilibrium situation. Basically ये मैंने रुपए कैसे खर्च किए, एक दो तीन, आपको देखना है सीधा सीधा यार कि कहां पर ज्यादा यूटिलिटी मिल रही है, ज्यादा जहां ज्यादा यूटिलिटी मिलेगी वहां पर रुपए खर्च करते हुए जाओगे, ठीक है। सो कंपैरिजन करना है, चलो अच्छा। इसके अलावा आप सोचोगे कि सर इसका डायग्राम कैसे बनाना है, क्योंकि डायग्राम में भी बड़ी मुसीबत आएगी ना। मुसीबत क्यों आएगी? क्योंकि एक्स एक्सिस पर तो हम लेके चलते हैं यूनिट्स को, ठीक है, वाई एक्सिस पर लेके चलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी को। अब मार्जिनल यूटिलिटी यहाँ पर दो दे रखी है यार, एक्स की अलग है, वाई की अलग है। एक काम करो, थोड़ा सा मैं आपको शॉर्ट में बनाता भी हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा और ध्यान से देखिएगा। देखो हम लोग diagram normally single commodity case में कुछ इस प्रकार से बनाते थे, ठीक है। सो यहां पर लेते थे एम यू एक्स, यहां पर लेके चलते थे यूनिट्स, ठीक है। बट यहां पर बच्चा लोग, यहां पर समस्या क्या है कि एक, एक और एम यू एक्स है, सो एक और है, तो एक काम करो यहां पर भी वाई बना लो, ठीक है। एक वाई एक्सिस ये हो गई, एक वाई एक्सिस ये हो गई, ठीक है। सो ये हो गया एम यू वाई। अब कहोगे सर यहां पर नीचे यूनिट्स कैसे ले? सो बच्चा ऐसे मेजर करते हो ना, one two three four five six seven eight, इस टाइप से मेजर करते हो। यहां पर एक नीचे ऐसे लाइन और खींच लेना, ठीक है। तो वाई गुड्स के लिए जब आप डायग्राम बनाओगे तो ये जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन और ये एट, इस टाइप से। सो ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस एक के लिए, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस दूसरे के लिए। जब आप डायग्राम बनाओगे ना तो यहां देखो, जैसे यहां हमने देखा, सो वाई गुड्स की तो यार हमने पूरी की पूरी छह यूनिट्स परचेस की, ठीक है। वाई कितनी परचेस की? सिक्स यूनिट्स। लेकिन अगर हम लोग एक्स देखें तो एक दो तीन चार, सो एक्स की हमने फोर यूनिट्स परचेज की। यही हाल है, देख लो इक्विलिब्रियम पॉइंट, यहाँ फोर, यहाँ पर टेन। सो अगर आप डायग्राम बनाओगे ना, सो वाई एक्सिस की तो हमने परचेज की सिक्स, सो वाई एक्सिस सिक्स यहाँ पर, ठीक है। बेसिकली थोड़ा सा और आगे आ जाएगा यहाँ पर, क्योंकि सिक्स के सामने चाहिए, और यहाँ पर इसकी आ जाएंगी फोर, सो फोर यहाँ पर। सो बेसिकली ये मैंने डायग्राम मेजरमेंट करके नहीं बनाया, वरना ये जो आपका सिक्स और फोर वाला पॉइंट है ना, ये वाला, ये दोनों आपका एक ही जगह मिलेगा, जो कि पॉइंट होगा यहाँ पर। सो ये आपका कहलाएगा इक्विलिब्रियम पॉइंट, ठीक है। कहीं थोड़ी बहुत अगर डाउट रहा हो ना तो बच्चे जरा इस डायग्राम को देखो, ये वाला देखो जरा ध्यान से, ठीक है। ये दो, यहां पर है एक्स कमोडिटी, यहां पर है वाई कमोडिटी। सो ये यहां से और ये यहां से दोनों इंटरसेक्ट जिस पॉइंट पे करता है वो कहलाता है point of equilibrium. Okay, simple सी बात है। देखो एक यहां से हमने मेजर किया, एक हमने यहां से भी मेजर किया था। देखो ये एरो देख रहे हो ना, दोनों चीज, ठीक है। सो जहां ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे, बेसिकली इंटरसेक्ट करेंगे इस वाले पॉइंट पे, इसका एक्स का फोर्थ वाले पॉइंट पे और वाई का सिक्स्थ वाले पॉइंट पे, ठीक है। सो वो आपका हो जाएगा इक्विलिब्रियम पॉइंट। अच्छा बच्चा लोग, अब देखो ये तो था बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट, सिंपल सा क्वेश्चन भी था, लेकिन कुछ बच्चे कहेंगे सर थोड़ा सा एक क्वेश्चन और, क्योंकि हो सकता है थोड़े बहुत डाउट रहे हों, हो सकता है कुछ छोटी छोटी बातें और क्लियर ना हुई हों। सो यहां देखोगे, ठीक है। एक क्वेश्चन है बच्चा, अगेन इक्विलिब्रियम पॉइंट ही हम फाइंड आउट करेंगे। देखो सो, आरव के पास इस बार 88 रुपीस है, ये दे रखी है उसकी इनकम। ध्यान दीजिएगा बच्चा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको two commodity case, ठीक है। 88 रुपीस है इनकम है। अब उसको गुड एक्स भी परचेस करना है, गुड वाई भी परचेस करना है। मार्केट प्राइस दे रखी है एक्स और वाई की 8 रुपीस पर यूनिट, ठीक है। अच्छी बात है यार कि इक्वल है, ठीक है। अच्छा बच्चा 88 रुपीस है टोटल, ठीक है, और 8 रुपए प्राइस है। सो ये कह सकते हैं कि टोटल हम 11 यूनिट परचेस कर सकते हैं। टोटल कितनी यूनिट परचेस कर सकते हैं? 11। इसलिए क्योंकि एक्स और वाई की प्राइस सेम है, तो आप चाहे एक्स खरीदो चाहे वाई खरीदो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस 11 यूनिट्स टोटल परचेस करनी है, ठीक है। आओ बच्चा मुझे ये बताओ सबसे पहले क्या खरीदोगे, गुड एक्स या गुड वाई? ज्यादा जिसकी ज्यादा यूटिलिटी होगी वो खरीद लोगे। ज्यादा यूटिलिटी किससे मिल रही है? यहाँ 88 है, यहाँ 70 है, तो भैया ये मिल रही है ना ज्यादा यूटिलिटी, ठीक है। एक रुपए खर्च हो गया। सेकंड देखोगे यहां 72 है, यहां 40 है, अगेन यार एक्स ही खरीदोगे, सेकंड भी यहीं खरीदोगे, थर्ड भी यहीं पे खरीदोगे, तीन यूनिट परचेस कर ली, फोर भी यहीं खरीदोगे, चार यूनिट परचेस कर ली, फाइव भी यहीं खरीदोगे, ठीक है, 48, यहां तो 40 से ही स्टार्ट हो रहा है, पांच हो गई, अगेन यहां 40 है सो छह यूनिट हो गई, यहां 40 है सात यूनिट हो गई, ठीक है। अब उसके बाद कितना टोटल परचेस करना है, 11, और आगे बढ़ो, सात हो गई, 32 है, 36 है, ये वाला खरीद लो, सो आठ यूनिट हो गई, ठीक है, 32 सो नौ यूनिट हो गई, देन 24 10 यूनिट हो गई और 24 11 यूनिट हो गई। बट अगर आप लास्ट देखो ना 24 24 इक्वल, सो अगेन मैं यहां पर कहूंगा आपसे M U X upon P X equals to M U Y upon P Y, ठीक है। और अगेन यार यहां से अगर हम लोग देखें 24, सो 24 अपॉन पी एक्स हम कितना लेके चल रहे थे, 8 इक्वल्स टू 24 अपॉन 8, क्योंकि यहां पर भी 8 प्राइस है और इसकी भी 8 प्राइस है, सो ये आपका इक्विलिब्रियम पॉइंट। बेसिकली उम्मीद करूंगा यार कि अब आपको बेटर तरीके से क्लियर हुआ होगा। आपकी बुक में हो सकता है एक दो क्वेश्चन और दे रखे हो जिन्हें आप सॉल्व करके देखोगे, ठीक है बच्चा लोग। इसके अलावा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और है आज की ही क्लास का, वो है एक basic limitation, disadvantages of utility analysis. अब बच्चा इतना चैप्टर पढ़ा, चैप्टर शुरुआत की थी हम लोगों ने यूटिलिटी से, so cardinal approach, ordinal approach, बहुत कुछ पढ़ा है मैंने आपको, टोटल यूटिलिटी, मार्जिनल यूटिलिटी के बीच रिलेशन, फिर law of diminishing marginal utility, फिर Consumer's Equilibrium, उनकी एजम्पशंस, फिर one commodity case, two commodity case, और लास्ट बचता है उसकी एक लिमिटेशंस। आपको ये पता है UTILITY ANALYSIS की सबसे बड़ी लिमिटेशन क्या है? सबसे बड़ी लिमिटेशन यही है कि हम यूटिलिटी को कभी भी नंबर टर्म्स में मेजर नहीं कर पाते। क्या यूटिलिटी को मेजर कर सकते हो? क्या सेटिस्फैक्शन को आप एग्जैक्ट नंबर में बता सकते हो?
तो सबसे बड़ी लिमिटेशन यही है कि जैसा कि हमसे मार्शल ने कहा था ना कि यूटिलिटी को हम कार्डिनल नंबर में मेजर कर सकते हैं, तो ये सबसे बड़ी लिमिटेशंस है कि यार यूटिलिटी को हम एग्जैक्ट ठीक तरीके से मेजर नहीं कर सकते। अब आप सोचोगे कि सर जब यही सब नहीं कर सकते हैं तो इतना बड़ा चैप्टर क्यों पढ़ा दिया? अरे भाई पढ़ना है यार, मार्शल कह के गए तो उनकी बात तो माननी पड़ेगी ना। चलो आओ लिमिटेशन देख लो, सिंपल से पॉइंट्स हैं। So basic limitation of utility and that it, ये बेसिक एजम्पशन के ऊपर बेस्ड है कि यूटिलिटी को कार्डिनल नंबर्स में मेजर कर सकते हैं। बाकी यार बहुत कुछ दे रखा है, आराम से रीड आउट करोगे। देख भी रहो हालत देख के गर्मी बहुत ज्यादा है आज, ठीक है। सो बच्चा लो आज की क्लास फिलहाल इतना ही यार। और हाँ इंपॉर्टेंट क्लास थी थोड़ी सी, तो आप कहोगे सर पीडीएफ, पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान मत हुआ करो। ये लो भाई पीडीएफ मैंने सेव कर ली ऐप अपलोड्स वाले फोल्डर में, क्योंकि आपको प्रोवाइड कर दूंगा। सो बच्चा लो फिलहाल आज की क्लास के लिए इतना ही। पीडीएफ मिलेगी आपको Jhansi Institute of Commerce Play Store app पर। बाकी जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चा आप कर लो। Facebook हुआ, Instagram हुआ, Telegram हुआ, हर एक चीज की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो आज की क्लास अटेंड करने के लिए आप सभी का ढेर सारा धन्यवाद। मिलता हूं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thank you.